नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Meditech I T solution में। यहाँ हम आपके लिए बनाते हैं I T से संबंधित वीडियोस जो आपके I T technology and computer ज्ञान को बढ़ाने में मदद करेंगे।
दोस्तों, zoom app इंस्टॉलेशन करने के बाद अब हम बात करते हैं registration की। मेरा उद्देश्य है समय की बचत करते हुए सिर्फ अपने टॉपिक पर ही बात करना। तो चलिए शुरू करते हैं registration process. Zoom app open करने के बाद साइन अप वाले बटन को क्लिक करना होता है। साइन अप क्लिक करने के बाद एक नई विंडो ओपन हो जाती है। यहाँ हम डेट ऑफ बर्थ इंटर करते हैं। देखिए, यहाँ हमने डेट ऑफ बर्थ इंटर कर दी है। डेट ऑफ बर्थ इंटर करने के बाद हम कंटिन्यू बटन को क्लिक करते हैं। अब नेक्स्ट स्क्रीन हमें दिखाई देने लगती है। यहाँ हमें अपना ईमेल आईडी इंटर करना होता है। इसके बाद हम साइन अप बटन को क्लिक करते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया है उसके अनुसार इसे वेरीफाई करते हैं। अब नेक्स्ट स्क्रीन पर हमें एक मैसेज दिखाई देता है जिसमें लिखा है कि जो हमने ईमेल आईडी इंटर किया था उस ईमेल आईडी पर लिंक सेंड कर दी गई है। तो चलिए अब हम अपने ईमेल आईडी को ओपन करते हैं और देखते हैं। ये देखिए, हमारे ईमेल आईडी पर zoom अकाउंट एक्टिवेशन की लिंक आ गई है। एक्टिवेट अकाउंट को क्लिक करने पर zoom की welcome screen open हो जाती है। यहाँ हम नेम एंड पासवर्ड इंटर करके कंटिन्यू बटन को क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू बटन को क्लिक करने पर हमें नेक्स्ट स्क्रीन दिखाई देती है। इस स्क्रीन को हम स्किप कर देते हैं। अब हमारे registration की प्रोसेस कंप्लीट हो गई है। ये देखिए, एक टेस्ट लिंक भी यहाँ पर बन गई है। अब स्टार्ट मीटिंग now को क्लिक करने पर यह जो मीटिंग है वो लाइव हो जाती है। तो दोस्तों, अभी हमने देखा zoom app को registration कैसे करना। तो हमने registration से संबंधित हर एक प्रोसेस यहाँ समझी, देखी और हमने एक ईमेल आईडी के द्वारा zoom को रजिस्टर्ड किया।
आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करें, हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका और भी कोई सुझाव हो या आपकी कंप्यूटर से रिलेटिव कुछ क्वेरी हो, कुछ प्रॉब्लम्स हो, कृपया हमें कमेंट करें, हम उन पर भी वीडियो बना के आप तक पहुंचाएंगे। हमारे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।